So hello guys, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में गाइस मैं डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ एक ऐसा वर्ड जो आज के टाइम में बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। हाँ जी, इस वर्ड का इस्तेमाल इतना ज़्यादा हो रहा है कि जो ट्रेडिशनल वर्ड्स है ना, मतलब जिनका एग्जैक्ट मीनिंग जो है वो कम यूज़ हो रहे हैं, ये वर्ड ज़्यादा यूज़ हो रहा है in terms of speaking. Speaking में इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, खासकर नेटिव स्पीकर्स के द्वारा। नेटिव स्पीकर्स आजकल जैसे आप english मूवीज़ देखते हो, english सॉन्ग सुनते हो या फिर कुछ भी english में आप देखते हो, सो आज के टाइम में इस वर्ड का काफ़ी यूज़ कर रहे हैं। सो, कौन सा है वो वर्ड? Let's start. सो आज हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट Get. तो चलते हैं अपनी क्लास में। So let's start. Get का फर्स्ट मीनिंग देखिए, Get को हमने आज तक पढ़ा है। हमने कैसे पढ़ा है Get को? Get का मतलब होता है प्राप्त करना, कोई चीज प्राप्त करना, है ना। तो Get का पहला मीनिंग रिसीव, मतलब कोई चीज आपने प्राप्त की। यस, अंडरस्टूड। रिसीव करना किसी चीज को, जैसे आप बोलते हो, अब जैसे देखो रिसीव होता है वैसे तो प्राप्त करना किसी चीज को, कोई चीज आपने पा ली हो, जैसे आप बोलते हो कि आ, मैंने आपका एक ईमेल मुझे मिला, ठीक है, मुझे मेरे पास आया आपका ईमेल, मीन्स आपने पाया है वो ईमेल। सो आप कैसे बोलते हैं, I received your email, I received I received an email, आप इस तरीके से बोलते हो, ठीक है। लेकिन आप रिसीव्ड के जगह पे आज के टाइम में आप बोलोगे I got an email, I got an email, I got an email. Received को रिप्लेस करता है गॉट। Get की सेकेंड फॉर्म हम यहां यूज करें because it is past tense, past में जा रहा है। तो रिसीव के स्थान पे आप गॉट का इस्तेमाल करते हैं जब भी आप कोई चीज रिसीव करते हैं, so use get. Okay, next word take. Take means क्या होता है? लेना। टेक यूज करते हैं हम लेना के लिए, लेकिन आज के टाइम में Get इसकी जगह यूज हो रहा है, टेक की जगह भी Get का इस्तेमाल हो रहा है। Let's see कैसे। आपने बोला मैं एक गिलास पानी लेना चाहता हूं, सो, आप तो नेचुरली बोलोगे I want to take a glass of water, लेकिन नेटिव स्पीकर्स कैसे बोल रहे हैं? I want to get some water, I want to get a glass of water, like this. Take को रिप्लेस कर दिया Get से। रियली आप लोग सुन के देखिए, आप english के चैनल या फिर english मूवीज को देखिए, आपको इस तरीके के वर्ड काफी ज्यादा सुनने को मिलेंगे आज के टाइम में। टेक को कम और Get को ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। So I want to get some water, like this they use. Okay, so take एक ट्रेडिशनल वर्ड हो गया, Get इसकी जगह पे आज के टाइम में modern english में use हो रहा है। Let's start the third meaning. Third meaning क्या है इसका? थर्ड मीनिंग जो हम use करते हैं obtain की जगह पे। obtain, obtain का मतलब होता है कोई चीज आपको मिल गई है, मिलना। ओके, पाना, मिलना साउंड करता obtain का। ये रिसीव के जैसा ही है, बट रिसीव में कोई लेटर या कोई चीज आपको मिलती है, बट इसमें जैसे आप बोलते हो सर मुझे एक नई जॉब मिल गई है, So I obtained की जगह आप बोलेंगे I got a new job, I got a new job आप बोलेंगे यहाँ पे। ओके, तो गॉट का use हम यहाँ पे भी कर लेते हैं। Get, again I am telling you, get की सेकंड फॉर्म है ये गॉट, ये पास्ट में use हो रहा है। Okay, now let's talk about the fourth meaning of get. Get का चौथा मीनिंग हम देखते हैं, fourth meaning guys. का फोर्थ मीनिंग क्या है? Get का फोर्थ मीनिंग है हमारा बाय। बाय के साथ भी हम Get का इस्तेमाल करते हैं, मींस बाय के रिप्लेस करते हैं Get से। Let's see कैसे। आपने Hindi में सेंटेंस बोला, कल मैंने मार्केट से कुछ ड्रेसेस खरीदी, कल मैंने मार्केट से कुछ ड्रेसेस खरीदी। खरीदना मींस बाय। अब आप चाहें तो आप यहाँ पे बाय use कर सकते हैं, लेकिन पीपल क्या use कर रहे हैं? पीपल use कर रहे हैं yesterday I got some dresses from the market, yesterday I got some dresses from the market. I got some dresses आएगा यहाँ पे। यहाँ बाय को भी रिप्लेस कर दिया Get ने guys. This is the problem that students don't understand sometimes, जिनको बाय से ही समझते रहते हैं ना कि भाई बाय का मतलब तो खरीदना होता है, लेकिन वो सुनते हैं किसी से गॉट, अरे गॉट का मतलब तुम्हें मिली है क्या कहीं से? नहीं, गॉट का मतलब भी खरीदना हो जाता है कई बार। सो, आप Get को भी use कर सकते हैं instead of buy. Okay, now let's start. अब अपने फिफ्थ वर्ड की तरफ चलते हैं हम। फिफ्थ मीनिंग क्या है? सो fifth वाला वर्ड क्या है हमारा? फिफ्थ वर्ड है हमारा बिकम। बिकम की जगह भी हम Get का use करते हैं। Let's see how. अब बिकम को आप कई बार देखते हो कि बिकम मीन्स बन जाना या हो जाना, किसी चीज को हो जाना, बेसिकली साउंड ज्यादा आएगा इसमें। जैसे आप कई बार बोलते हो कि सर मुझे देर हो रही है, अब यहां पे हो का साउंड आ रहा है गाइज, होना किसी चीज का हो जाना, तो वहां पे आप Get का use कीजिए। सो, कैसे use करेंगे? I am getting late, I am getting late आप use करेंगे। यहाँ पे बिकम use नहीं हो सकता, यहाँ तो हो ही नहीं सकता, यहाँ तो आपको Get का ही use करना पड़ेगा। और भी बहुत सारे वर्ड्स है इस तरीके के सेंटेंसेस है, सॉरी, जैसे uh, मैं नर्वस हो रहा हूँ, I am getting nervous, और really I am getting nervous. और आप बोल सकते हैं मैं uh, बहुत एक्साइटेड हो रहा हूँ, I am getting excited. आप इस तरीके के वर्ड use कर सकते हैं जहां पे हो का साउंड आ रहा हो Hindi में, आप Get का use वहां पे इजीली कर सकते हैं। देखिए पॉइंट हमेशा ध्यान रखें कि ग्रामर आपकी वही है, सेंटेंसेस उसी पैटर्न से बनाना है, जैसे रहा रही में is M R I N G लगाना है, सेम वही रखना है, बस आपको जो हो हो का मीनिंग आएगा उसमें Get को ऐड कर देना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं अपने सिक्स्थ मीनिंग की तरफ। क्या है हमारा हमारा अराइव।
क्या गाइस सिक्स्थ मीनिंग?
अराइव का मतलब होता है पहुंचना कहीं पे, तो पहुंचना के साउंड में भी आप Get का use कीजिए ना।
आप लोग सुनेंगे ना जब english नेटिव स्पीकर्स की, फॉरेनर्स की, तो आपको ये Get वर्ड बहुत ज़्यादा मिलेगा उनकी स्पीकिंग में। बहुत सारे और वर्ड्स भी हैं जो बहुत कॉमनली वो यूज़ कर रहे हैं, बट हमारी ट्रेडिशनल या जो हमारी किताबों में हमें पहुंचना का मीनिंग होता है वो या तो अराइव या फिर रीच, हम ये यूज़ करते हैं, लेकिन वो Get का use करते हैं। Let's see how. वो बोलते हैं, जैसे एक Hindi में सेंटेंस आता है कि आ, शायद आप वहाँ पे लेट या आप बहुत लेट पहुँचे होंगे वहाँ पे, ठीक है, शायद आप वहाँ पे लेट पहुँचे होंगे। अब देखिए सेंटेंस में पहुँचना मीनिंग आया ना, अब इसे english में कैसे बनाएंगे? I think you may have got there little late. You may have got there, you may have got, got का use हमने यहाँ पे किया, ठीक है। रीच या अराइव्ड use हो सकता था यहाँ पे, बट गॉट का use किया जाता है। तो इसका एक सिंपल सा मीनिंग भी देखते हैं, जिसमें हम एक सिंपल सेंटेंस देखते हैं जिसमें Get का use इजीली करके देखते हैं थोड़ा सा। जैसे मैं समय पर नहीं पहुंच पाया, I didn't get on time, I didn't get on time. तो Get का use हमने यहाँ पे पहुंचना के लिए किया guys. Hope you are getting what I am saying, getting, understand. अब एक और जो नेक्स्ट वर्ड है वो है अंडरस्टैंड। अंडरस्टैंड के लिए भी हम Get का use करते हैं guys. Are you getting me? जैसे जैसे मैंने सेंटेंस बोला, are you getting me what I am saying, तो क्या आप समझ रहे हैं? Are you getting me? तो गाइज अंडरस्टैंड के लिए भी हम Get का use करते हैं। सो इंस्टेड ऑफ अंडरस्टैंड आप Get का use कीजिए, ठीक है। मेरी समझ में नहीं आया sir, I didn't get it sir, I didn't get it. तो इस तरीके से आप Get का use करते हैं। Now we are going to study about the last but not in the list. हम जिस वर्ड को अब स्टडी करेंगे that is most important guys, क्योंकि इसका इस्तेमाल अगर हमने नहीं पढ़ा ना तो बहुत सारे सेंटेंसेस बन ही नहीं पाएंगे हमसे। चलो मैं आपसे एक सेंटेंस पूछता हूं, आप लोग ट्रांसलेट करके देखिए। Can you translate this sentence? Sentence है, मैंने अपने बाल कल कटवाए थे। मैंने अपने बाल कल कटवाए थे। ये एक छोटा सा सेंटेंस है, एक बार आप इसे बना के देखिए। अब यहाँ पे आप सरप्राइज हो जाएंगे कि यहाँ पे Get का use होगा। I got my hair cut yesterday. Get की सेकेंड फॉर्म आई क्योंकि पास्ट में सेंटेंस है। I got my hair cut yesterday, तो Get की सेकेंड फॉर्म हमने use की यहाँ पे गाइस। तो कब use करना है? जब आप वाह का इस्तेमाल करते हो सेंटेंस में। वाह, ये एक Hindi का वर्ड है जो आपको इंडिकेशन देगा कि यहाँ पे Get लगाओ, ठीक है। जैसे मैं अपने घर की सफाई करवा रहा हूं, वा रहा हूं, ठीक है। सो I am getting, तो जहां पे जो वर्ब आनी थी ना हमारी क्लीन वर्ब आनी थी, उसकी जगह पे आप Get का use कर दीजिए और इसी में ही I N G भी ऐड कर दीजिए। I am getting my home clean और थर्ड फॉर्म आएगी गाइस लास्ट में। इसका एक बार फॉर्मूला आप देख लीजिए कि अगर सब्जेक्ट आया तो सब्जेक्ट, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर Get. अब Get जो है हेल्पिंग वर्ब के अनुसार चेंज होता जाएगा। फिर एक ऑब्जेक्ट आएगा गाइस, इसमें ऑब्जेक्ट क्या आएगा, जिस पे काम हो रहा है, ठीक है। जैसे पहले वाले सेंटेंस में बालों पर काम हो रहा था, दूसरे वाले सेंटेंस में घर पर काम हो रहा है, तो वो Get के बाद use करना है। फिर जो हमारी मेन वर्ब है, जो सेंटेंस की मुख्य क्रिया है, वो थर्ड फॉर्म बन के ऑब्जेक्ट के बाद आएगी। फिर अगर आप लगाना चाहें एक और ऑब्जेक्ट तो वो भी लगा सकते हैं। एक लास्ट वाले ऑब्जेक्ट में आप ये बताएंगे किसके द्वारा करवाया, कब करवाया, कहाँ करवाया, वो साउंड पीछे के ऑब्जेक्ट में आएगा। बट ये जो फर्स्ट ऑब्जेक्ट है इसमें हम use करेंगे उस चीज को जिसके ऊपर काम हुआ है, ठीक है। Hope you are getting me. जैसे एक दो सेंटेंस और देखते हैं इसका। जैसे आ, मैंने उसे सजा दिलवाई, मैंने उसे सजा दिलवाई, वाह आ गया इसमें भी देखिए। I got, second form लगी यहाँ पे, I got him punished, ठीक है। तो गाइस इस तरीके के ना बहुत सारे सेंटेंसेस होते हैं जहां भी आपको वाह दिखे, ये पॉजिटिव सेंटेंस होता है गाइस, जहां पे आप किसी से कोई काम करवाते हैं, ओके, खुद नहीं करते, आप करवाते हैं किसी से कोई काम, उस समय पे आप Get को use इजीली कर सकते हैं। और विदाउट Get ये सेंटेंस बन ही नहीं सकते गाइज, बिलीव मी। अगर ये लास्ट वाले सेंटेंस की मैं बात करूँ ना, या जो आ, मैंने बोला कि पॉजिटिव सेंटेंसेस होते हैं, इनको आप बिना Get के बना ही नहीं सकते, इसीलिए इन सेंटेंसेस को Get को अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, ओके। अब जैसा कि आप लोगों ने प्रोबेबली आठ मीनिंग इसके देख लिए हैं, आठ मीनिंग के साथ अगर आप इनका use करते हो Get को, तो सोचो कितने सारी जगह पे आप Get का use करने लग जाओगे। गाइस वीडियो के लास्ट में आ, आपको पता चलेगा कि कुछ फ्रेजल वर्ब्स भी होती हैं जिनका इस्तेमाल Get के साथ किया जाता है, और जब Get उनके साथ use हो जाता है तो वो मीनिंग ही बदल जाता है बिल्कुल, ठीक है। एक दो एग्जाम्पल के तौर पे आप देखें, आप बोलते हो सुबह सुबह I get up, ठीक है, I get up का मीनिंग उठना होता है, ठीक है। तो Get up means एक देखो बिल्कुल ही डिफर वर्ड हो गया, Get अप ये एक फ्रेजल वर्ब बन जाती है। इस तरीके की बहुत सारी वर्ब्स मैं आपको लास्ट में वीडियो के दिखाऊंगा, आप लोग उन्हें ध्यान से देखना। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन लगे so please ask to me. अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके काम की है and this video can help you in speaking, देखो स्पीकिंग के तौर पे मैंने ये वीडियो बनाई है, स्पीकिंग के लिए ये वीडियो बनाई है, because in this video आप लोगों को जो भी वर्ड मैंने बताए हैं उनके ट्रेडिशनल मीनिंग भी हैं, मतलब जैसे लेना, प्राप्त करना, इनके दूसरे मीनिंग भी हैं जो हम use करते आए हैं। अगर राइटिंग सेक्शन की बात आए तो इन मीनिंग्स को use कीजिए, but in terms of speaking आप Get का use कीजिए, क्योंकि आज के टाइम में Get का ज़्यादा use हो रहा है इन वर्ड्स के साथ।
आ, अगर आप अपने आप से इनकी प्रैक्टिस करेंगे, फिर कोई आपके सामने बोलेगा इन वर्ड्स को तो आप इजीली समझ पाएंगे कि वो बोल क्या रहा है। That's why मैं आपसे कह रहा हूँ इनको स्पीकिंग में यूज़ कीजिए, राइटिंग में थोड़ा कम यूज़ कीजिए, because ये थोड़ा इनफॉर्मल साउंड करते हैं, ये फॉर्मल साउंड नहीं करते। Hope you have enjoyed the class. अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी कंफ्यूजन लगी हो in this chapter, so please comment box में मुझे लिख के भेजना। I will try to improve और I will try to you know solve your queries also. और जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कीजिए और आगे बढ़ाइए यार प्लीज़। चलो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपनी। Thank you very much guys.